नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। तो दोस्तों, पहली बार GDS की सारी UNION, छोटी हो या बड़ी हो, एक्टिव सारे जितने भी UNION है, सभी ने साथ में मिलकर आवाज़ उठाया है। तो ये सेक्रेटरी को दोस्तों इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक को एक चिट्ठी लिखा गया है। वैसे आपको बताना चाहेंगे, आज वर्कशॉप था इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के सभी UNION के लीडर को बुलाया गया था, क्योंकि आपको पता होना चाहिए GDS का जो कार्य है बढ़ जाएगा जब पेमेंट बैंक यहाँ पे फंक्शनल होगा अगले महीने से। यहाँ पे आप साइन देख सकते हैं, सभी लीडर का साइन है, सभी UNION ने यहाँ पे अटेंड किया है, बड़े UNION के लीडर्स वो अभी समझाएंगे बाकी GDS को कि क्या कार्य करना होगा, इंसेंटिव मिलने वाला है। इसलिए दोस्तों ये लेटर आ, लिख लिया गया है। मांग की गई है GDS को 8 घंटे का काम देना चाहिए, क्योंकि अब बढ़ जाएगा काम। और क्या लिखा है लेटर में आपको बता दें दोस्तों, सभी UNION ने एक आवाज़ में बताया है कि जब वर्कशॉप वर्कशॉप इन्होंने अटेंड किया तो ये पता चला कि GDS का कार्य बढ़ने वाला है। आ, बाकी जो GDS है टर्शरी ऑफिस ऑफिसर के लिए सिलेक्ट भी हुए हैं, उनका तो अट्ठाईस हज़ार हो जाएगा। बाकी जितने GDS है उनका भी कार्य बढ़ जाएगा, तो इस हिसाब से उनको वेतन भी ज़्यादा मिलना चाहिए, 8 घंटे का समान कार्य का समान वेतन मिलना चाहिए। तो दोस्तों उन्होंने सेक्रेटरी को ये बता दिया है कि अब हम सारे GDS UNION एक है और ये आवाज़ उठाते हैं कि सभी का कार्य बढ़ने वाला है, तो उनको वेतन भी ज़्यादा मिलना चाहिए। रेगुलर करने की यहाँ पे मांग इनडायरेक्टली कर दी गई है। तो दोस्तों आप यहाँ पे लेटर देख सकते हैं, यही लिखा गया है कि वर्कशॉप अटेंड करने के बाद पता चला कि जो GDS का कार्य है वो बढ़ने वाला है, उसके लिए उनको इंसेंटिव भी मिलेंगे। तो इंसेंटिव के जगह क्यों ना ऐसा हो कि 8 घंटा कर दिया जाए कार्य और 8 घंटे का वेतन दे दिया जाए। तो दोस्तों यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं जो लेटर है, लेटर में सभी UNION के लीडर के साइन है, नीचे आप देख सकते हैं। चाहे ए आई जी डी सी हो या बी एम एस की शाखाएँ हो या फिर एफ एन पी ओ की हो, सभी ने यहाँ पे साइन किया हुआ है। यानी सभी मिलकर एक आवाज़ में बोल रहे हैं कि GDS को रेगुलर करना है, कम से कम समय बढ़ा देना है, 8 घंटे जैसे ही हो जाता है तो रेगुलर एम्प्लॉय का दर्जा भी मिल जाएगा। तो दोस्तों इस खबर पर हमारी नज़र बने रहेगी, आप हमारे साथ जुड़े रहिए। धन्यवाद।